हेलो स्टूडेंट, आज की हम अपनी क्लास में एनवायरमेंटल स्टडीज़ की नेक्स्ट टॉपिक नेचुरल रिसोर्सेज और renewable and non renewable resources के बारे में पढ़ेंगे। तो जैसे कि पिछली क्लास में आपने पढ़ा हुआ है कि रिन्यू नेचुरल रिसोर्सेज क्या होते हैं, मैन मेड रिसोर्सेज क्या होते हैं, उसी तरह से आज हम again renewable and non renewable resources पर फोकस करेंगे। तो सबसे पहले हम अपना एक प्रीव्यू, पहले के लेक्चर्स का एक थोड़ा सा एक रिव्यू देख लेते हैं, जिसमें हमने क्या सीखा था। इसमें हमने ये सीखा था कि resources that occur in our nature are known as natural resources, यानी हमें नेचर में अपने आसपास जो भी रिसोर्सेज फ्रीली अवेलेबल हैं एज ए गॉड गिफ्ट, वो सारे होते हैं हमारे नेचुरल रिसोर्सेज। जैसे कि सनलाइट हो गई, मिनरल्स हो गए, एयर हो गई, वाटर हो गए, ये सारे हमारे हो गए नेचुरल रिसोर्सेज। अब जनरली इन नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में हमने अपनी प्रीवियस स्लाइड्स में, प्रीवियस लेक्चर्स में अच्छे से पढ़ रखा था। उसी कंटिन्यूएशन में हम आगे मूव करते हैं तो हम नेचुरल रिसोर्सेज को दो भागों में बांटते हैं। नेचुरल रिसोर्सेज को कितने भागों में बांटते हैं? दो भागों में। पहला होता है Renewable resources और दूसरा होता है Non Renewable resources. तो आपके मन में आ रहा होगा कि ये क्या है Renewable resources. आगे की स्लाइड में देखते हैं। Renewable resources का मतलब होता है resources that can be replenished naturally in the course of time are called renewable resources. यानी कहने का मतलब क्या हुआ कि ऐसे रिसोर्स जिनको हमें और आपको लगातार ज़रूरत भी हो रही है और यूज़ करने के बाद भी वो अपने आप नेचुरली वो रिप्लेनिश हो जा रहे हैं, रीजनरेट हो जा रहे हैं एक सर्टेन टाइम पीरियड के बाद। जैसे आप देखते हैं ना कि एयर है, अब ऐसा नहीं कि एयर ख़त्म हो गई, एयर इनफाइनाइट मात्रा में नेचुरल रिसोर्स के फॉर्म में अवेलेबल है हमारे लिए और हम इसे यूज़ करते हैं। इसी तरह से वाटर है, वो भी हमारे लिए इनफाइनाइट अमाउंट में अवेलेबल है। सनलाइट है, अब ऐसा नहीं कि सनलाइट आज नहीं सन निकला है तो सनलाइट नहीं है हमारे पास या सनलाइट ख़त्म हो जाएगी कभी, इस तरीके की चीज़ें नहीं हैं। तो यानी ये गॉड गिफ्टेड चीज़ें हैं जो कि हमें प्रोवाइडेड हैं एज ए नेचुरल रिसोर्स, और जिसी की एक कैटेगरी में हम सीख रहे हैं इसे Renewable resources, यानी जो रिसोर्सेज हमारे अपने आप नेचुरली सर्टेन टाइम पीरियड के बाद रीजनरेट हो जाते हैं, रीप्लेनिश हो जाते हैं, उनको हम बोलते हैं Renewable resources. तो यानी जैसे एयर, वाटर, सनलाइट और विंड। यानी ब्रॉडर फॉर्म में देखें तो जो हमने नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में पढ़ा था वही एक तरीके से आपके Renewable resources होते हैं, क्योंकि वो अपने आप में रीजनरेट होते रहते हैं। कब होते रहते हैं? सर्टेन टाइम पीरियड के बाद ये वो साइकिल चलती रहती है। तो इस तरह से वो यूज़ किए जाते हैं, फिर उसके बाद कंज्यूम होते हैं, फिर वो प्रोडक्ट के फॉर्म में, अदर फॉर्म में हमारे अगेन नेचर में मिल जाते हैं और वो फिर से हमें फर्दर प्रोवाइड हो जाते हैं as a renewable resources, as a natural resources.
तो फिर Non Renewable क्या है? ये भी होते ही नेचुरल रिसोर्सेज ही हैं, लेकिन दोनों में अंतर ये है कि जो नॉन Renewable resources हैं ये हमारे पास लिमिटेड सप्लाई होगी इनकी, यानी ऐसा नहीं है कि ये इनफाइनाइट मात्रा में है और जितना भी मन चाहे यूज़ करो ये ख़त्म नहीं होंगे, लेकिन जैसा कि नेचुरल और Renewable resources के संग होता है। लेकिन Non Renewable resources क्या कहते हैं बेसिकली कि ये कहते हैं कि resources that exist in limited supply and can not be replaced if they are used up are called non Non Renewable resources. यानी ये ऐसे रिसोर्सेज हैं जो हमें नेचुरली ही मिल रहे हैं, लेकिन इनकी जो सप्लाई है वो लिमिटेड है। मतलब हम ये नहीं कह सकते हैं कि अगर हो सकता है आज हम इसे यूज़ कर रहे हों तो हमारी आगे आने वाली जनरेशन के लिए अवेलेबल होंगे कि नहीं होंगे, we are not sure about this thing. तो यानी है तो ये नेचुरली ही अवेलेबल, लेकिन ये लिमिटेड सप्लाई में है, तो इसीलिए इनको नाम दिया गया है Non Renewable resources. यानी अब आप समझे कि हमने रीन्यू नेचुरल रिसोर्सेज को दो भागों में बांट दिया, एक होता है Renewable, एक होता है Non Renewable. Renewable का मतलब है कि वो इनफाइनाइट मात्रा में अवेलेबल है, आप कितना भी मनचाहा यूज़ करो वो ऐसे जल्दी ख़त्म नहीं होंगे। लेकिन Non Renewable के क्या है कि उनकी लिमिटेड सप्लाई है, वो अगर आप यूज़ करेंगे तो ऐसा हो सकता है, ऐसा होगा ही कि वो आफ्टर सर्टेन टाइम वो आपके पास अवेलेबल ना हो। यानी एक दो सेंचुरी की बात अगर हम करें तो हम हो सकता है ये कह सकें कि अगली सेंचुरी में वो अवेलेबल नहीं रहेंगे अगर हमने उनके दोहन पर कंट्रोल नहीं किया, उनके यूज़ पर कंट्रोल नहीं किया। यानी समझ में आ रहा है ना? तो यहाँ पे कुल मिला के आपको जो जानकारी देने का तात्पर्य ये है यहाँ पे कि हमें रिसोर्सेज किस लिए मिल रहे हैं, किसी भी एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए। अब उस एक्टिविटी को चाहिए रिसोर्सेज, अब वो रिसोर्सेज इनफाइनाइट में हो तो हमें टेंशन नहीं है, हम आराम से यूज़ करते चले जा रहे हैं। लेकिन अगर वही वो लिमिटेड सप्लाई में होंगे तो हमें उसकी यूजेस पे कंट्रोल रखना पड़ेगा, वॉच रखनी पड़ेगी। अदरवाइज़ क्या होगा कि हम तो आज यूज़ कर ले रहे हैं, लेकिन हमारी आगे आने वाली जनरेशन के लिए दिक्कत क्रिएट हो जाएगी, उनको मिलेगा ही नहीं। ये सारी चीज़ें आती हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट इसी चीज़ को फोकस करता है कि जो हम रिसोर्सेज यूज़ कर रहे हों वो उनको इस तरह से यूज़ किया जाए अपनी नीड्स को पूरा करने के लिए कि भविष्य में आगे आने वाली पीढ़ी भी उनके लिए कोई वो दिक्कत ना करे। तो यानी कुल मिला के यहाँ से Renewable आपको अच्छे से क्लियर है, यानी वो रिसोर्सेज जो आफ्टर सम टाइम रीजनरेट हो सकते हैं, इनफाइनाइट मात्रा में अवेलेबल होते हैं, that are Renewable resources. और Non Renewable वो होते हैं कि जो लिमिटेड सप्लाई में होते हैं और सर्टेन टाइम बाद वो हमारे पास से ख़त्म हो सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल क्या है, ऑयल हो गया, नेचुरल गैस हो गया, कोल हो गया, न्यूक्लियर फ्यूल्स हो गए।
ये सारे आपके ऐसे हैं कि जो आफ्टर सर्टेन टाइम उनकी लिमिटेड सप्लाई है और वो ख़त्म भी हो सकते हैं। डायग्राम के थ्रू देखिए, समझाया गया है Renewable एनर्जी <clears throat> यानी Renewable में आपका क्या बता रहा है कि बायोमास एनर्जी है, उसके बाद विंड एनर्जी है, विंड हमारे पास इनफाइनाइट अमाउंट में अवेलेबल है, उससे एनर्जी जनरेट की जा सकती है। बायोमास यानी जो हमारे प्लांट और बायोडिग्रेडेबल जितनी भी चीज़ें होती हैं उनके वेस्ट से जो चीज़ें प्रोड्यूस की जा रही हैं, एनर्जी प्रोड्यूस की जा रही है, वो हो गई, वो भी हमारे पास इनफाइनाइट अवेलेबल है। हाइड्रो पावर एनर्जी वाटर से हमारी हो रही है, जियोथर्मल अर्थ से हो रही है, अर्थ के अंदर बहुत सारे ऐसे मटेरियल्स हैं जो अपने आप में एनर्जी जनरेट करते रहते हैं और ये हमेशा हमें अवेलेबल ही है। तो यानी ये हो गई एक तरीके से Renewable एनर्जी का फॉर्म। और Non Renewable में आप देख रहे हैं फोसिल फ्यूल होते हैं, जैसे कि आपका डीजल हो गया, पेट्रोल हो गया, ये सारे हो गए फोसिल फ्यूल में। कोल हो गया जिससे एनर्जी जनरेट होती है, नेचुरल गैसेस हैं और न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं। इन सारे भी एनर्जी के हमारे स्रोत हैं, लेकिन इनकी सप्लाई लिमिटेड है। अब हम आगे देखते हैं अपना इसी को थोड़ा डिटेल में। Renewable resources का डिटेलिंग में अगर देखें तो हमने कहा कि Renewable resources में मेनली हमारे पास होते हैं सनलाइट हो गई, विंड एयर हो गई, वाटर हो गया और जियोथर्मल। तो यानी हमारा मेनली ऑब्जेक्टिव क्या है, हम ये देखना चाह रहे हैं यहाँ पे कि नेचुरल रिसोर्सेज के माध्यम से एनर्जी जनरेट की जा सकती है और इस एनर्जी को हम डे टू डे लाइफ में कहीं पे भी हमें किसी भी कार्य हेतु एनर्जी की ज़रूरत पड़ती ही, इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत पड़ती है। तो हमें इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत पड़ती है तो आज की डेट में ऐसे तरीके ढूंढे जा रहे हैं जिससे हमारी वो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो जो पोल्यूशन फ्री हो। पोल्यूशन फ्री होगी तो हमारा एनवायरनमेंट अच्छा होगा, एक हेल्दी लाइफ, क्वालिटी लाइफ हम जी सकेंगे। तो इसी ऑब्जेक्टिव को लेकर आपकी नेचुरल रिसोर्सेज और Renewable resources के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन की दिशा में काम किया जा रहा है। तो अब हमारा आता है कि Renewable resources भी किस तरह से जनरेट, हमारे कौन-कौन से तरीके से जनरेट कर सकते हैं एनर्जी। तो आप देखिए सबसे पहले आता है सोलर एनर्जी। आपने आजकल देखा होगा कि कई जगह इंडस्ट्रीज़ में, इंस्टीट्यूशंस में, इवन घरों में भी लोग अपनी छत के ऊपर इस तरह से सोलर पैनल्स लगा देते हैं और जब भी सनलाइट होती है तो वो आपके सनलाइट की उससे दिन भर में चार्ज हो जाते हैं और उसके बाद वो अपना बाद में उसी को बैटरी के माध्यम से जो सौर एनर्जी, सौर ऊर्जा आ रही है उसको कन्वर्ट, सूर्य की रोशनी को कन्वर्ट कर लिया जाता है सोलर एनर्जी में, सौर ऊर्जा में, और उस ऊर्जा की हेल्प से बाद में वो कन्वर्ट करके इलेक्ट्रिसिटी फॉर्म में जहाँ पे भी यूज़ करना है उसे यूज़ करते हैं। जैसे इसी को दो तीन लाइन के माध्यम से हम देखते हैं कि क्या कह रहा है हमारा टेक्निकली। टेक्निकली कह रहा है कि solar energy is a radiant light and heat from the sun harnessed using a range of ever evolving technology such as solar photovoltaic cell. वही सेम चीज़ कह रहा है कि सोलर एनर्जी जनरेट करी जाती है किससे, सन से। सन से हार्नेस की जाती है किस तरह से, एक फोटोवोल्टिक सेल हमारे प्लेट में, सोलर प्लेट में लगे होते हैं और उसके माध्यम से वो हमारी एनर्जी को, सनलाइट को रिस्टोर करके सोलर एनर्जी में कन्वर्ट कर लेते हैं और बाद में वो जनरेटर के माध्यम से, यानी जो कन्वर्ट करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर दी जाती है।
और फिर उस एनर्जी को, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को हम अपने घर के अप्लायंसेज में, इंडस्ट्री में, कारखानों में, जहाँ हमें ज़रूरत है वहाँ हम इसे यूज़ करते हैं। तो ये भी बहुत ही अच्छा एक स्रोत है हमारा इलेक्ट्रिक एनर्जी को जनरेट करने का सोलर एनर्जी के माध्यम से, और जिसके थ्रू हमारा बिल्कुल प्रदूषण नहीं होगा और हमारे बहुत सारे फीचर्स हमें ऐसे मिलेंगे, फ़ायदे मिलेंगे जिसके लिए इसका हमें लगेगा कि वास्तव में तो हमें नेचुरली सप्लाई हो सकती है। The sun is powerful source of energy that provides the earth with as much as energy every hour as we collectively use in a year worldwide. Energy from the sun is harnessed in two ways. दो तरीके से सन से जो हमारी लाइट आ रही है उसे दो तरह से लिया जा सकता है। एक एक्टिव सोलर पैनल के फॉर्म में, पंप्स के फॉर्म में, सोलर फैन के फॉर्म्स में, लार्ज छत पे लगा दिए गए जैसे डायग्राम में देख रहे हैं, और वो स्टोर करते हैं और उसके बाद उन्हें कन्वर्ट कर दिया जाता है। मोटे तौर पे ऐसे समझें तो। सिमिलरली पैसिव में क्या आता है कि जैसे मान लीजिए पैनल नहीं लगाएँ तो वो सच एज बिल्डिंग और हाउस में एनर्जी को ट्रैप कर देते हैं। सनलाइट जो आ रही है एक ऐसा ग्रीन हाउस टाइप का ये बना देते हैं, एक बिल्डिंग बना देते हैं जिसमें जो लाइट है वो इन तो हो जाएगी, आउट नहीं हो जाएगी। तो इस तरह से वो पूरा हीट को ट्रैप कर लेते हैं और बाद में जो ट्रैप्ड हीट है, जो अंदर हीट आ गई है उस बिल्डिंग हाउस के अंदर, उसको अपने फर्दर यूज़ करने के लिए जो भी तरीके से यूज़ करना है फर्दर उसमें उसे यूज़ करते हैं। सेकेंड फॉर्म जैसे सनलाइट नेचुरल रिसोर्सेज का हमने सन से देखा था तो सोलर एनर्जी जनरेट हो गई जिसको हमने फाइनली इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर दिया। इसी तरह से विंड एनर्जी को भी कन्वर्ट करते हैं। आपने देखा होगा कि बहुत सारे खुले एरियाज़ में जहाँ पे तेज़ हवा इस तरीके का रहता है, आपने पवन चक्की सुनी होंगी, तो वही पवन चक्की हमारी नथिंग बट वो प्रोवाइड करती है हमारी विंड एनर्जी। किस तरह से जनरली देखते हैं हम, तो electrical energy that is obtain from harnessing the wind, यानी ये विंड से आ रही है, विंड से इसको यूज़ किया जा रहा है और यानी विंड की wind cause by uneven heating of the atmosphere by the sun. ठंडे गर्म के चलते हमारी विंड तेज़ चलती है, विंड जब तेज़ चलेगी तो हमारी विंड टरबाइन क्या कर देती है, कन्वर्ट द काइनेटिक एनर्जी यानी गतिक ऊर्जा को wind into mechanical energy, mechanical energy में कन्वर्ट कर देती हैं। वहाँ पे जनरेटर्स लगे होते हैं मैकेनिकल से जो इलेक्ट्रिकल में अल्टीमेटली कन्वर्ट कर लेते हैं। जनरेटर is nothing but इस तरीके का होता है जो आपका टरबाइन से कनेक्ट होता है और वो फर्दर जैसे ही तेज़ हवा के थ्रू टरबाइन चलती हैं, टरबाइन उसको रोटेट करेंगे, उससे शाफ्ट रोटेट होके जनरेटर आपका कन्वर्ट कर देता है मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। तो हमें हवा के माध्यम से टरबाइंस को यूज़ करते हुए ऐसी एनर्जी मिल जाती है इलेक्ट्रिकल एनर्जी। तो ये भी आपका एक पोल्यूशन फ्री है, हवा हमें पूरे टाइम अवेलेबल है, आप कन्वर्ट करिए, यूज़ करिए। तो इस तरह से हमारी विंड एनर्जी वर्क करती है। आप थर्ड पॉइंट देखिए Renewable resources में हाइड्रो एनर्जी। आपने पानी के देखे होंगे कि जिस तरह से पानी बहुत तेज़ धार में आता है डैम्स वगैरह पे, तो वहाँ पे हाइड्रो एनर्जी जनरेट करी जाती है। ये भी बहुत ही पोल्यूशन फ्री है, कोई दिक्कत नहीं है, बस हर के अपने प्रोज एंड कॉन्स होते हैं। तो हाइड्रो पावर में क्या होता है कि ये आपका Is the energy derive from the falling water, यानी गिरता हुआ जो तेज़ पानी होगा या बहता हुआ तेज़ पानी, उससे जनरेट करी जाती है। Falling water is channels through water turbines, वहाँ पे वाटर टर्बाइंस लगी रहेंगी। टर्बाइन बेसिकली एक चक्की समझिए आप, जैसे नेचुरल मोटे तौर पे भाषा में, तो चक्की का काम करती है, घूमती जाती है, तो तेज़ हवा से जब तेज़ धार से ऊपर से कोई पानी गिर रहा है तो वो चक्की घूम जाएगी, टर्बाइंस घूमती हैं और टर्बाइंस घूमेंगी, उनसे शेफ्ट कनेक्ट होता है। शेफ्ट एक ऐसा होता है जिस पे कोई चीज़ रोटेट करती है, तो वो जनरेटर कनेक्ट होते हैं, तो वो उससे जो पानी से आपकी टरबाइन चली, टरबाइन से आपका वो जनरेटर चल जाता है, यानी आपका जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है। तो the pressure of the flowing water on turbine blades rotates shaft, वही मैंने जो बताया भी, and drives an electrical generator converting the motion into electrical energy. यही मेन फंडा है। इस तरह से आपका हाइड्रो एनर्जी जनरेट हो जाती है। फिर देखिए जियो थर्मल एनर्जी, ये भी नेचुरल रिसोर्सेज, renewable resources के माध्यम से हमारी एनर्जी जनरेट, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने का बहुत ही पॉपुलर तरीका है जियो थर्मल एनर्जी। लेकिन ये भी ऐसा नहीं कि जहाँ मन चाहे, उसकी कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा आती है। तो सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, लेकिन इस दिशा में बहुत कार्य किया जा रहा है कि हमारे पोल्यूशन फ्री एनर्जी जनरेट हो सके, क्योंकि एनर्जी तो ऐसी कि भाई हम सबको आपको डेली चाहिए, डेली पंखा चलाना है, डेली कारखानों पे काम होना है, डेली घर में चीज़ें यूज़ होनी है, तो हमें तो चाहिए ही चाहिए। तो क्या उसके ऐसे तरीके हैं एनर्जी जनरेशन की जिससे हमारा पोल्यूशन भी कम से कम हो? इन्वायरमेंटल स्टडीज़ इन्हीं चीज़ों पर फोकस करती है कि हमारा पोल्यूशन कम से कम होना चाहिए और हमारी चीज़ें भी चलती रहें, क्वालिटी लाइफ भी हमें मिलती रहे। जियोथर्मल एनर्जी क्या कहती है? Thermal energy generated and stored in the earth. अब अर्थ के अंदर है, अर्थ में हमने पहले से भी सुना रखा है कि अर्थ के अंदर बहुत एनर्जी है, तो थर्मल एनर्जी जो हमारी अर्थ के अंदर से आती है वो होती है जियोथर्मल एनर्जी। अब बेसिकली क्या होता है कि जियोथर्मल एनर्जी जो है वो होती है आपकी इसमें range from shallow ground to hot water and hot rock found a few miles beneath the earth surface. हमारी अर्थ के सर्फेस के नीचे कई बार होता है कि बहुत ज़्यादा गर्म रहता है या हॉट या गर्म चट्टानें होती हैं, and down even deeper to extremely high temperature of molten rock called magma, यानी जो बहुत नीचे गर्म अर्थ के काफ़ी किलोमीटर अंदर जाने पर हम देखें तो जो बहुत गर्म परत होती है वहाँ से बहुत हाई फॉर्म में एनर्जी जनरेट होती है, तो उसको पाइप के माध्यम से जैसे इनलेट कर लिया जाता है एक जगह और दूसरी जगह से आउटलेट रखा जाता है, तो वो एक्सप्लोर करते हैं कि हमारी यहाँ से निकल सकती है। तो उसी तरह से ऐसा भी ना हो कि बहुत सारे अंदर ऐसे भी मटेरियल हैं अर्थ के अंदर जो नुकसान कर सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें भी कंसिडरेशन में करनी है। तो वो सारा अपना मैकेनिज्म अपनाते हैं और इनलेट चेक करके पहले थोड़ा मटेरियल देखते हैं कि यहाँ से निकल सकता है और फिर वहाँ से वो आउटलेट के माध्यम से उसे निकालते हैं और वो उसको फर्दर जनरेटर वगैरह लगा के, हर में जनरेटर का मतलब सिंपली ये है कि जो एक फॉर्म से एनर्जी को दूसरे में कन्वर्ट करता हो, तो इलेक्ट्रिकल जनरेटर वगैरह लगा के एनर्जी के फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया जाता है। तो ये जियोथर्मल एनर्जी होती है।
Pros and cons solar energy है, अब आपके फ़ायदे तो बहुत हैं, लेकिन ऐसा भी है कि कुछ कुछ चीज़ें नहीं भी पता है, उनके पक्ष विपक्ष किसी भी चीज़ के लिए दोनों होता है। तो सेव मनी ऑब्वियस सी बात है, मनी सेव करेगी, नेचुरल resources से जनरेट की जा रही है तो आपको इनफाइनाइट मात्रा में अवेलेबल है, आप कितनी सारी एनर्जी कन्वर्ट करो तो फ्रीली अवेलेबल भी आपके मन में आ रहा होगा। ऐसी ग्रीन एनर्जी है भाई, पोल्यूशन नहीं है बिल्कुल। फोसिल फ्यूल जैसे पेट्रोल और डीजल ये सारे होते हैं, पेड़ को काट रहे हैं, इन सब तरीके से चीज़ों से आ रहा है, उससे अच्छा है कि अपने आप ही सनलाइट से कन्वर्ट करके बना ले रहे हैं हम, तो ऑब्वियसली फ़ायदेमंद है, ग्रीन एनर्जी जनरेट होएगी। कॉन्स में यही है कि बहुत बार हमने देखा है कि some people hold off on purchasing solar panels because they imagine that they can not afford the initial expenses, but the amount spent on installing solar panels can be gained a few years as they have an electricity produced from traditional sources such as coal, wood, etcetera. यानी ये कहना चाह रहा है कि हम लोगों के यहाँ अभी भी लोगों के मन में ये है कि अरे कौन सोलर पैनल लगवाए, बहुत कॉस्टली होंगे, इतना खर्चा आएगा। जबकि एक्चुअली देखें तो जो अमाउंट अगर हमने इंस्टॉल करके सोलर पैनल पे लगा दिया है, कुछ सालों बाद ही हमें उसका इतना ज़्यादा बेनिफिट मिल जाएगा कि हम उसे रियलाइज़ कर सकते हैं कि अरे इतना इतना अंतर आ रहा है हमारे एनर्जी सेविंग में और हमारी कॉस्ट में। मेंटेनेंस के मामले में बहुत से लोगों को ये लगता है कि इसका अगर कोई भी दिक्कत आ रही है तो बहुत कॉम्प्लेक्स है, कैसे रिपेयर होएगा, ये सारी चीज़ें हैं। तो इन चीज़ों को हटाना है, वियर एंड टीयर किस तरह से है, और rain is generally sufficient to keep the panels free from dust and grime. तो बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जिनके लिए ध्यान में रखना है, लोगों को अवेयर कराना है, तो इन चीज़ों को हम ओवरकम कर सकते हैं। विंड एनर्जी के भी अपने प्रोज एंड कॉन्स है। विंड एनर्जी ऐसा है कि ये ग्रीन एनर्जी है भाई, ऑपरेशनल कॉस्ट इसकी बहुत ही कम होती है, हवा चल रही है उसे जनरेट कर ले रहे हैं तो कॉस्ट तो कमी होएगी। कॉन्स में मेनली ध्यान देना है कि क्या होता है कि विंड जो फ्लैक्चुएटिंग सोर्स ऑफ एनर्जी है, यानी तेज़ हवा चलनी चाहिए वहीं से जनरेट हो सकती है, तो and it is not suited to meet the base local energy demand unless some form of energy storage is utilised. और the manufacturing and installation of wind turbine requires heavy upfront investment. एक ये भी है कि इसमें जैसे विंड के लिए जो कन्वर्ट करने के लिए टर्बाइंस लगाई जाएंगी उनकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है, तो एक थोड़ा सा एक ये है कि कॉस्टली तो पड़ती है भाई। तो ये सारे फैक्टर्स हैं जो जनरेट जो विंड एनर्जी को जनरेट करने में थोड़ा सा कंसिडरेशन में लाने चाहिए। हाइड्रो पावर, हाइड्रो एनर्जी में भी यही है, फ़ायदे तो बहुत हैं, अपना इज़ वेरी रिलायबल एनर्जी है, very little fluctuation in terms of the electric power है, और adjusting water flow and output of electricity is easy है। कॉन्स में मेनली क्या है इसके कि जो इसके लिए पावर प्लांट बनाए जाते हैं वो काफ़ी जनरली काफ़ी एक्सपेंसिव होते हैं, हाइड्रो पावर प्लांट जो बनते हैं। और electricity generation energy prices are direct related to how much water is available. अब कई बार होता है कि बारिश ही नहीं हो रही है, सूखा पड़ गया है, तो अब उस केस में क्या होगा, तो ऑब्वियसली जब जनरेट ही नहीं हो पा रहा होगा, वाटर ही नहीं आ पा रहा होगा, तो कन्वर्जन कहाँ से होगा, तो कॉस्ट ज़्यादा हो सकती है। यानी एक तरीके से देखा जाए तो इसकी थोड़े से पावर प्लांट की जो कॉस्ट है वो ज़्यादा है, और वाटर का एक ये भी ध्यान रखना है कि अवेलेबिलिटी किस तरीके की है, तो ये एक थोड़े से इसको कंसिडरेशंस में लाना होता है। जियोथर्मल एनर्जी में क्या है, जियोथर्मल वैसे देखा जाए तो कोई फ्यूल ही नहीं चाहिए जियोथर्मल के लिए।
भाई अर्थ के अंदर से मिल रही है तो अर्थ के अंदर तो बहुत सारी चीज़ें हैं, बस एक जो डिगिंग और इन सब की उसकी कॉस्ट है, ये ध्यान रखना पड़ेगा। Not subject to the same fluctuation as solar और विंड, कोई फ्लक्चुएशन भी इस तरह से नहीं है सोलर और विंड की तरह से, तेज़ हवा नहीं चल रही है, इधर सनलाइट नहीं आ रही है, अर्थ के अंदर ये वाले इश्यूज तो बिल्कुल ही नहीं होंगे। फिर उसके बाद वर्चुअली लिमिटलेस लेवल, अगर वैसे देखा जाए तो अर्थ के संग तीनों फॉर्म की जो हमने अलग पढ़े हैं उनकी तुलना में ये हमेशा मोस्टली वर्चुअली देखें तो लिमिटलेस सप्लाई है इसकी प्रोसेस। और कॉन्स में मेनली क्या है कि prime sites are often far from population centre, यानी जियोथर्मल में जहाँ एनर्जी प्लांट लगाए जाते हैं, सेटअप किया जाता है, वो जनरली काफ़ी जो नॉर्मल पॉपुलेशन सेंटर जहाँ लोग रह रहे हैं उससे काफ़ी दूर होते हैं। तो कोई भी वही जनरेशन है तो आपके लिए उतना ही आपको सारा कुछ सेटअप तैयार करना होगा इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन के लिए। और दूसरा, अर्थ के अंदर जब हम चीज़ें बहुत यूज़फुल निकलती हैं तो कई ऐसे बाई प्रोडक्ट भी निकलते हैं, जैसे सल्फर डाइऑक्साइड है, सिलिका है, जो हमारे लिए इन्वायरमेंट के लिए सही नहीं होते हैं, तो हैजार्डियस हो सकते हैं, तो इसको रेडियो एक्टिव मटेरियल्स भी हो सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं कि जिसका कंसिडरेशन करना है, ध्यान रखना है। अब आ जाते हैं Non Renewable resources में। हमने Renewable resources और उनके प्रॉज एंड कॉन्स, उससे एनर्जी जनरेशन अभी तक सारा कुछ सीख लिया है। अब आते हैं Non Renewable resources में। Non Renewable resources में आपका मेनली आता है ऑयल, नेचुरल गैस, कोल और न्यूक्लियर रिसोर्सेज। ये भी एनर्जी के वैसे तो नेचुरली अवेलेबल रिसोर्सेज हैं, लेकिन इनकी जो सप्लाई है वो लिमिटेड है, यानी वो कुछ सेंचुरीज बाद ख़त्म हो सकते हैं, ख़त्म हो जाएँगे। इसलिए हमें इनका यूजेस पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। अब ऑयल है, हम कहीं भी घूमने जाते हैं अपनी कार यूज़ कर लेते हैं तो पड़ता तो डीजल पेट्रोल ऑयल ही है। अब नेचुरल गैस है, C N G, P N G, ये सारी हैं, तो ये सारी नेचुरल गैस के रिफाइंड फॉर्म ही है। कोल है, अब कोयले से आपको देखें तो प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा कोल प्लांट लगे होते हैं, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि कोल के जो यार्ड होते हैं जिसमें मिलियन टन कोयला आ रहा है, स्टोर हो रहा है, फिर उससे जो एमिट हो रही है, अदर गैसेस हो रही हैं, वो एमिट हो के एनवायरनमेंट को कितना पोल्यूट कर रही हैं, और ये सारी चीज़ें हैं। तो ये सब भी तो बहुत बिग क्वेश्चन है जिनको दिमाग में रखना है। और न्यूक्लियर रिसोर्सेज, न्यूक्लियर रिसोर्सेज का तो आपको कोई बताने की इतना वो भी नहीं, हम सभी जानते हैं कि जो पहले की दो त्रासदीज हुई हैं एटम बम, न्यूक्लियर बम के चलते, लेकिन उनको अगर पॉजिटिव सेंस में देखें तो वो एनर्जी के बहुत बड़े स्रोत हैं जो कि अवेलेबल है हमारे पास। लेकिन वही है कि सभी चीज़ों का एक प्रोज एंड कॉन्स, यानी पक्ष विपक्ष, अच्छाई बुराई, दोनों चीज़ें ध्यान में रख के हमें सभी चीज़ें करनी पड़ती हैं। तो Non Renewable resources में मेनली आते हैं ऑयल, नेचुरल गैस, कोल और न्यूक्लियर रिसोर्सेज। ऑयल में देखिए लिक्विड पेट्रोलियम क्रूड ऑयल होता है जो कि Non Renewable resources है। फोसिल फ्यूल उसी को कहते हैं, that is being use faster that the new reserves are discovered. The oil supply may only last through the middle of this century. यानी ये कह रहा है कि इस सेंचुरी के मिडल तक ही आपकी जो ऑयल की सप्लाई सुनते हैं ना हम, तेल के कुएँ हैं, ये सारे ख़त्म हो जाएँगे, लिमिटेड सप्लाई, फिर हज़ारों साल लग जाएँगे इनको दोबारा से natural resources non renewable generate होने में। तो क्यों नहीं हम इनको ध्यान में रखें, अदरवाइज कॉस्ट बढ़ेगी, यूजेस करना कैसे करेंगे मैनेज फिर। Industrial nations with the US far in the lead are the biggest consumers of crude.
होते हैं। फिर इसी तरह से नेचुरल गैस है। नेचुरल गैस में देखिए आपका नेचुरल गैस भी आपका अर्थ के अंदर से भी आ सकती है और समुद्र के अंदर से भी गैसेस जनरेट होती हैं, तो दोनों तरीके से आपकी निकल सकती हैं। अब उसमें भी आता है कि नेचुरल गैस एक क्या है, फोसिल फ्यूल ही है, formed from layers of buried जितने भी प्लांट्स हैं, गैसेज हैं, जब बहुत सालों पहले ये प्लांट वगैरह जब दब गए, भूकंप अर्थक्वेक वगैरह आए, तो इन सबसे उसमें दब गए, फिर वो अपना ऐसे उस पर जब हाई प्रेशर पड़ा तो उन्होंने एक गैस का फॉर्म जनरेट कर लिया और वो गैस के फॉर्म में एक्स इंटेंस हीट पड़ते ही उनके ऊपर प्रेशर जनरेट हुआ और थाउजेंड ऑफ ईयर्स के बाद वो गैसेस के फॉर्म में एमिशन स्टार्ट हो गया। तो ये नेचुरली अवेलेबल है, तो इनको भी एक्सप्लोर करना है अर्थ के अंदर से या आपके सी वाटर समुद्र के अंदर से। The energy that the plants originally obtained from the sun is stored in the form of chemical bonds in natural gas. It is primarily composed of methane. Mainly यानी जब भी हम बात करते हैं नेचुरल गैस की तो इसका सबसे मेन प्रोडक्ट होता है मीथेन निकलती है, लेकिन इसके अलावा इसमें इथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन वगैरह भी होती हैं, लेकिन मेनली मीथेन होती है नेचुरल गैस में। तो जब भी कभी आपसे पूछा जाए Non Renewable resources के अंदर नेचुरल गैस में क्या है, तो आपका तुरंत ध्यान आना चाहिए मीथेन। इसी तरह से आपका नेक्स्ट है कोल भी, कोल से भी आपकी एनर्जी जनरेट होती है। कोल क्या है, which is primary source of energy in India, यानी अगर इंडिया में देखा जाए तो सबसे ज़्यादा जो एनर्जी जनरेट की जाती है, ठीक है। अब क्या है, which is it is at the power plant coal is commonly burned in a boiler to produce steam. The steam is run through a turbine to generate electricity. यानी कोल पावर प्लांट में कोयले को डाला जाता है, यार्ड में मिलियंस टन कोयला आता है, फिर उसे बॉयलर्स में डालते हैं। बॉयलर्स में डालने के बाद जो आपका उसमें जाता है टरबाइन में, और वहाँ पर टरबाइन को घुमा देता है स्टीम से। खूब स्टीम तेज़ फ्लो में आती है तो टरबाइन घूमती है और टरबाइन कनेक्ट होती है जनरेटर से, जिससे वो इलेक्ट्रिक शाफ्ट घूमता है और आपकी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो जाती है। तो ये तरीका होता है, ये टोटल मैकेनिज्म होती है। जब कभी आपको चांस मिले पावर ये कोल प्लांट वगैरह घूमने का कि कैसे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, तो आपको बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आएँगी चीज़ें। इसी तरह से न्यूक्लियर एनर्जी भी जनरेट की होती है, ये भी non renewable energy. Nuclear power और nuclear energy is the use of exothermic nuclear processes to generate useful heat and electricity. यानी यूजफुल हीट की अगर हम बात करें तो हमें जनरेट करनी होगी तो न्यूक्लियर पावर प्लांट के थ्रू हम कर सकते हैं। The term includes nuclear fission के थ्रू, यानी जब दो एटम, आपने सुना होगा ना फिजन और फ्यूज़न, यानी दोनों के समय बहुत तेज से एनर्जी जनरेट होती है, जिसको कि आप मतलब एक तरीके से देखा जाए इतनी हाई लेवल की एनर्जी जनरेट होती है, तभी इसका जो रिजल्ट्स हैं वो बहुत ही विस्फोटक भी हो जाते हैं। तो बहुत कंट्रोल वे में ध्यान रख के न्यूक्लियर एनर्जी जनरेशन होता है। न्यूक्लियर फिजन होता है जिसमें neutrons smash into nucleus of uranium atoms and releases energy in the form of heat. Water is converted to steam, जो एनर्जी आती है फिर water is converted to steam by this heat, जो तेज।
रहती है and is used to drive the turbines. और जैसे ही स्टीम तेज़ी से आई तो उससे फिर टरबाइंस चलती हैं, टरबाइन जनरेटर से कनेक्ट होती है और एनर्जी जनरेट हो जाती है। तो स्टेप्स मेनली क्या होते हैं, क्या स्टेप्स हमें फॉलो करने चाहिए to for conservation of natural resources, क्योंकि अभी हमने अपने इस लेक्चर में नेचुरल रिसोर्सेज और Renewable एनर्जी और Non Renewable एनर्जी के बारे में सीखा था, तो उसी की कंटेक्स्ट में बताना चाह रहे हैं। देखिए ये हमें मेनली क्या चीज़ों को कंजर्व करना चाहिए, यूज़ वेरियस रिसोर्सेज ओनली, जब हमें ज़रूरत हो तभी यूज़ करें, हमें रिसोर्सेज का वेस्टेज नहीं करना चाहिए। ऐसा ना हो कि पानी जल, पानी खुला छोड़ दिया और बैठे हैं आराम से, लाइट जलती हुई छोड़ दी है और कोई फ़र्क नहीं है। ये सारे मिसयूज़ है जिसमें हमें कंट्रोल करना चाहिए। Avoid the use of material from wildlife sources, use energy efficient electrical appliances, C F L वगैरह यूज़ करने चाहिए, यूज़ प्रेशर कुकर यूज़ करना चाहिए, old vehicle should not be used, उनको बराबर ये चेक करना चाहिए, पोल्यूशन चेक कराना चाहिए। आजकल देखते हैं ना हम जब कार वगैरह यूज़ करते हैं तो पोल्यूशन कंट्रोल, पोल्यूशन चेक करना हमें सर्टिफिकेट लेना पड़ता है कि हमारा जो कार है ये इस तरह से इन्वायरमेंट में या कोई ऐसी चीज़ें नहीं आ रही जिससे वो पोल्यूट कर रही हो। और हमें मेनली रिसाइकिल पे बहुत ध्यान देना चाहिए।
हाँ, तो इसी कंटिन्यूएशन में बेटा आज हमने जो भी नेचुरल रिसोर्सेज में Renewable और नॉन।
आज आपने देखा कि हमारा जो टॉपिक था नेचुरल रिसोर्सेज में Renewable एनर्जी और Non Renewable एनर्जी resources, उनका किस तरह से हम यूज़ करते हैं एनर्जी जनरेशन में, और एक यूट्यूब के वीडियो के माध्यम से भी हमने उन चीज़ों को और अच्छे बेहतर तरीके से समझने का प्रयास किया। तो I think at this point जो कंटेंट मैंने आप सभी को समझाने की कोशिश करी वो आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गया होगा, और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है नेचुरल रिसोर्सेज के अंतर्गत renewable and non renewable energy resources. Thank you.